बहुजन समाजपार्टी के अध्यक्ष मायावती ने उपचुनाओं में लगाये गए कौडिनेटरों पदाधिकारियों को हार पर मन्थन करने को कहा है उपचुनाओं में बिना किसी गडबंधन के उत्री बहुजन समाजपार्टी को एक भी सीट नहीं मिली है इससे पार्टी के नीचले इस तरके कारेकरताओं का मनुबल गिरा है पुर मुख्यमंत्री और बहुजन समाजपार्टी की अध्यक्ष मायावती लखनों से बाहर है वो बहुत जल्द अपने मालेवनी स्थेत आवास पर आएगी इस बार उनके बैठक में उपचुनाओ का मुद्द रहेगा इसके अलावा अन्यमुद्दे भी रहेंगे उपचुनाओ में बहुजन समाजपार्टी की हार का मुद्द थोड़ा ज़्यादा गरम रहने वाला है माना जा रहा है कि बहुजन समाज पार्टी के भीतर बड़ा फेर बदल भी हो सकता है मद्दान प्रतिशत के अनुसार पार्टी में केडर के कारेकरताओं को पार्टी में बड़ा पद दिया जा सकता है इससे नीचले इस्तर के कारेकरताओं में उत्साह भी है बहुजन समाज़ पार्टी के दो राष्ट्री पदाधिकारियों ने हार पर कुछ ना बोलने और हार के कारणों को स्विकार कर आगामी तैयारी में जूटने पर जोर दिया है। मायवतिने उपचुनाव में हार के बाद ट्विट कर कहा था कि यूपे विधान सभा आम चुनाव से पहले बहुजन समाज़ पार्टी के लोगों का मनुबल गिराने का शड़ियंतर हुआ है। कारे दूने विधाने का शड़ियंतर हुआ है।